हेलो एवरीवन, इस Tutorial में हम लोग Cmder के बारे में देखेंगे। एसेंशियली आप देख सकते हैं कि ये एनहांसमेंट है command prompt का। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखोगे कि यहाँ पर एक command prompt open है। सो इसके और इसकी लुक एंड फील में बहुत फ़र्क है। ये और सिर्फ लुक एंड फील में ही फ़र्क नहीं है, अब इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स भी हैं। सो मैं पहले command prompt को मिनिमाइज़ कर देता हूँ, ठीक है। सो इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप इधर Cmder डॉट नेट पे जाइए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। आप यहाँ पर आके डाउनलोड फुल इस पर क्लिक करके आप इजीली इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो, उसके बाद अगर आप देखोगे कि यहाँ पर सिर्फ इसका लुक एंड फील ही अच्छा नहीं है, यहाँ पर आप लिनक्स कमांड भी टाइप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं इधर एल एस टाइप करता हूँ तो देखो कि जितने लिस्ट ऑफ फाइल्स और फोल्डर्स थे यहाँ पर डेस्कटॉप में, वो यहाँ पर अभी डिस्प्ले हो रहे हैं। सो, और उसके साथ साथ मैं एक और चीज़ आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर एक देख सकते हैं न्यू फोल्डर है, तो, तो मैं उस न्यू फोल्डर में चले जाता हूँ। तो आप यहाँ गौर करोगे कि यहाँ पर फोल्डर यहाँ पर देखा बाद में यहाँ पर मास्टर दिखाई दे रहा है। मास्टर इन द सेंस ये बताना चाहता है कि यहाँ पर ये मास्टर ब्रांच में हम लोग हैं। सो ये सिर्फ कूल ही नहीं दिखता है, इसलिए आपको लिनक्स कमांड भी यहाँ पे यहाँ लिख सकते हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर ये गिट यूज़ करने में भी हमें काफ़ी मदद मिलता है। यहाँ तक कि हमें देखने की ज़रूरत नहीं है हम कौन से ब्रांच में, वो ईजिली यहाँ ही डिफाइन करता है। और भी काफ़ी सारे फीचर है जो I am sure आप Cmder डॉट नेट पर आकर और इसके बारे में आप देख सकते हैं। सो I am sure आपको ये पसंद आएगा और इसे डाउनलोड कर लीजिए। तो हम नेक्स्ट Tutorial में मिलते हैं।